EPS 95 pension धारकों की पेंशन को लेकर बड़ी खुशखबरी। ईपीएस मौजूदा समय में जो आपको एक हज़ार रुपये की पेंशन मिलती है, उसकी एक हज़ार रुपये की राशि बढ़ाने को लेकर पेंशनर्स का बड़ा ऐलान हो चुका है। क्या उनकी मांगों के अनुरूप सरकार क्या फैसला लेगी? मौजूदा समय में कर्मचारी पेंशन योजना ईपीएस के तहत यानी कि एक हज़ार रुपये की पेंशन की राशि आपको प्रतिमाह मिलती है, जिससे कि पेंशनर्स बढ़ा करके सात हज़ार पाँच सौ रुपये प्रतिमाह करने की मांग कर रहे हैं। तो इसको लेकर उन्होंने क्या नया आज ऐलान किया है, एनएससी की टीम के द्वारा क्या फैसला लिया गया वो भी बताएँगे। साथ ही आपकी ओपीएस को लेकर EPS pension से जुड़ी तमाम आज दिन भर की छोटी बड़ी सभी खबरों को जानने वाले, तो कृपया करके आप इस वीडियो में अंत तक बने रहेगा। साथ ही अभी तक आपने इसी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और यानी कि बेल आइकन देखिएगा घंटी का बटन उसे भी दबा करके ऑल पर प्रेस कर दे ताकि नई वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी। तो आपकी यानी कि सात हज़ार पाँच सौ रुपये की पेंशन बढ़ाने को लेकर क्या आखिरी फैसला होने वाला है और पेंशन से इसको लेकर क्या नए कदम उठाने जा रहे हैं, उनके लिए यानी कि प्रमुख पेंशन धारकों की पेंशन बढ़ोतरी को लेकर जो मांगी उनके अनुसार सरकार पर पहले ही यानी कि सरकारी कर्मचारी पुरानी पेंशन स्कीम यानी कि ओपीएस को लेकर बहाल करने की मांग है वो यानी कि कर रहे हैं। वैसे में अब दोबारा जो कर्मचारी पेंशन धारक है उनकी यानी कि एम्प्लॉय जो पेंशन यानी कि आपको मिलती है ईपीएस, वहाँ पर ईपीएफ के द्वारा आपको EPS pension मिलती है, उसके जो सब्सक्राइबर ईपीएफओ के या फिर EPS pensioners हैं उनका भी सरकार के ऊपर दबाव बढ़ता जा रहा है कि सरकार उनकी पेंशन की राशि में मिनिमम जो एक हज़ार रुपये की मिलती है उसमें बढ़ोतरी करे। तो सरकार इसको लेकर क्या फैसला करेगी, सरकार के द्वारा इसको लेकर क्या ऐलान हुआ है और पेंशनर्स का इसको लेकर क्या ऐलान है कि उनकी मांगे अगर पूरी नहीं की जाती हैं तो फिर सरकार से पेंशनधारक के वो क्या गुहार लगाएँगे। वैसे में अगर आपकी प्रमुख मांगों को अनुरूप देखा जाए तो अब एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड यानी कि ईपीएफओ के दायरे में आने वाले कर्मचारी और पेंशन धारकों की पेंशन स्कीम EPS pension के तहत मिलने वाली न्यूनतम पेंशन की राशि को एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके सात हज़ार पाँच सौ रुपये करने को लेकर धरना प्रदर्शन करने जा रहे हैं कर्मचारी, जिन्होंने सात या आठ दिसंबर को जो यानी कि रैली की, वहां पर जो कर्मचारी है उन्होंने अपना जो प्रदर्शन दिखाया। वैसे में अगर उनकी मांगों को अभी भी यानी कि कोई भी पॉजिटिव उनके यानी कि पक्ष में कोई भी अभी तक ऐलान नहीं हुआ है। वैसे कि अगर आपकी प्रमुख मांगों को लेकर देखा जाए तो सरकार क्या फैसला करेगी और एनएससी की टीम के द्वारा भी बहुत बड़ा ऐलान जारी हुआ है। EPS 95 pension को लेकर राष्ट्रीय संघर्ष समिति एनएसी ने बुधवार को एक बयान में जारी करके कहा है कि समिति अपनी मांगों के समर्थन में रामलीला मैदान में रैली करने जा रही है, जिन्होंने समिति का दावा किया है कि न्यूनतम पेंशन की राशि को बढ़ा करके एक हज़ार रुपये की राशि बढ़ा करके सात हज़ार पाँच सौ रुपये के समेत यानी कि जो आपकी अन्य मांगे है चार सूत्री पेंशन को लेकर यानी कि इस रैली में देश भर से इस यानी कि मांगों को लेकर पचास हजार से ज्यादा कर्मचारी और पेंशन धारक शामिल होंगे और पेंशन भोगी महंगाई भत्ते के साथ ही यानी कि मूल वेतन को यानी कि एक हज़ार रुपये की राशि है वो भी बढ़ा करके सात हज़ार पाँच सौ रुपये किया जाए। साथ में उन्हें महंगाई भत्ते यानी कि डीए भी कर्मचारियों को मिले। तो सात हज़ार पाँच सौ प्लस डीए की मांग है पेंशन धारकों की, उनको लेकर उनकी मांग है कि उनको सरकार पूरी करे। लेकिन सरकार के ऊपर दो और यानी कि दबाव आ चुकी है, जैसा कि एक तो ईपीएस के पेंशन धारक उनकी EPS pension बढ़ाने को लेकर और जो ओपीएस वाले को लेकर कर्मचारी उनका भी मांग है जो दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। सरकार के ऊपर यानी कि ये दो बड़े यानी कि फैसले हावी हो चुके हैं और पेंशन धारक चाहते हैं कि उनकी पेंशन की राशि में बढ़ोतरी करे और सरकार इसको लेकर नया क्या प्लान बनाने वाली है। और ओपीएस को लेकर भी कर्मचारी और पेंशन धारक उन्होंने ऐलान कर दिया है दस दिसंबर को लेकर अगर सरकार यानी कि इस फैसले को लेकर कोई भी नया कदम नहीं उठाती है तो दस दिसंबर को एक बड़ा यानी कि रैली होने जा रहा है।
वैसे में मौजूदा समय में कर्मचारी pension योजना EPS 95 pension के तहत न्यूनतम pension की राशि को एक हज़ार रुपये प्रति माह जो यानी कि वर्तमान में मिल रही है उससे बढ़ाने को लेकर मांगे। रामलीला मैदान में रैली के बाद आठ दिसंबर से भी जंतर मंतर पर अनशन करेंगे कर्मचारी, इस तरह का उन्होंने ऐलान किया और वहाँ पर यानी कि कर्मचारियों ने कुछ विरोध प्रदर्शन भी किया। इस तरह का मीडिया रिपोर्ट के अनुसार आठ दिसंबर को लेकर अपडेट आ रही है। समिति के अध्यक्ष रिटायर्ड कर्मचारी अशोक रावत ने कहा है कि अपनी जो मांगे है कर्मचारी और पेंशनधारक उनके समर्थन में सात सितंबर को भी रामलीला मैदान में रैली करेंगे। वैसे उन्होंने कुछ करने को लेकर ऐलान किया था। उन्होंने ये भी कहा कि सरकार को ये आखिरी चेतावनी है और मांगे अगर नहीं मानती है सरकार तो आमरण अनशन जैसे कदम भी सरकारी कर्मचारी और पेंशनधारक वो उठाएँगे। वैसे में उनकी मांगों को लेकर क्या सरकार कदम उठाने वाली है और पेंशनधारक उनका क्या ऐलान होने वाला है। कर्मचारी pension योजना EPS 95 pension के दायरे में आने वाले कर्मचारियों के मूल वेतन का बारह फ़ीसदी हिस्सा भविष्य निधि ईपीएफ में जाता है, जबकि एम्प्लॉयर का बारह फ़ीसदी हिस्सा में से आठ पॉइंट तैंतीस फ़ीसदी कर्मचारी pension योजना में जमा किया जाता है। इसके अलावा pension कोष में सरकार भी यानी कि एक पॉइंट सोलह फ़ीसदी का योगदान करती है। कमांडर सुधीर रावत ने कहा कि तीस तीस साल तक काम करने वाले pension धारक कर्मचारी है जो ईपीएस आधारित pension में मंद निरंतर योगदान भी करते वो प्रतिमा यानी कि योगदान है वो भी रेगुलर करते रहते हैं। बाद भी उन्हें मासिक pension के रूप में इतनी कम राशि मिल रही है, जिससे कि कर्मचारी और pension धारक उनके परिवार यानी कि जो परिवार है उनका जीना भी मुश्किल है एक हज़ार रुपये की pension की राशि से। तो इस तरह pension धारक उनका यानी कि कहना है कि जो एक हज़ार रुपये की pension की राशि उसे बढ़ाया जाए, उसे यानी कि उनका जीवन यापन भी करना मुश्किल होता है एक हज़ार रुपये की राशि से। वैसे में अगर इसको लेकर सरकार क्या फैसला करेगी वो यानी कि सरकार के द्वारा ही फैसला किया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल आज दिन भर के आपके लिए इस तरह की अपडेट होने वाली है कि जो कर्मचारी pension धारक उनका विरोध प्रदर्शन जारी है, वो यही चाहते हैं कि उनकी minimum pension की राशि को एक हज़ार रुपये से बढ़ाया जाए। अब बात करते हैं कि ओपीएस को लेकर सरकार क्या कदम यानी कि नए उठाने वाली है। अब बात करें अगर ओपीएस की तो नया pension सिस्टम है एनपीएस जो 2004 के बाद आपका लागू है, उसे खत्म करने को लेकर यानी कि कर्मचारी वो pension धारक मांग कर रहे हैं सरकारी कर्मचारी की ओपीएस को फिर से बहाल किया जाए और एनपीएस को खत्म किया जाए। सरकार इसको लेकर जल्दबाजी नहीं करेगी। रिपोर्ट के मुताबिक pension सिस्टम का रिव्यू को लेकर जो गठित कमेटी अपनी रिपोर्ट तैयार कर चुकी है, इस तरह का दावा किया जा रहा है। बहरहाल इसे सौंपा कब जाएगा सरकार को, लेकिन इसको लेकर कोई भी फिक्स अभी तक निश्चित कंफर्म नहीं हुआ है कि आपकी जो इस आंकड़े को सरकार को कब सौंपा जाएगा। इसको लेकर अभी भी आपको बता दें कि सस्पेंस बना हुआ है। अगर आपके यानी कि ओपीएस को लेकर मांग को देखा जाए कि ऐसा माना जा रहा है कि कमेटी सरकार पर बिना आवश्यकता यानी कि आर्थिक बोझ डाले कर्मचारियों को रिटायरमेंट पर मिले आखिरी सैलरी के करीबन यानी कि 40 से 45 या फिर आपका जो यानी कि 45 से 50 फ़ीसदी तक यानी कि लगभग आपका आपका जो मूल वेतन था उसके आधे के बराबर यानी कि pension देने को लेकर सिफारिशें कर सकती हैं। जो सरकार 2024 में आने वाले यानी कि साल में क्या आपकी pension योजनाएँ उसमें क्या बदलाव करेगी राष्ट्रीय pension योजना यानी कि एनपीएस में, तो फ़िलहाल पहले यानी कि ये कहना उचित नहीं होगा कि आपकी राष्ट्रीय pension में संशोधन होगा यानी कि एनपीएस में या फिर आपकी ओपीएस वाली होगी। चलिए पूरी खबर को पहले जान देते हैं। तो इसके तहत वह खबर यानी कि करियर में pension खाते में रेगुलेटरी तौर पर कंट्रीब्यूट करके अपने पैसों के निवेश को अनुमति दे सकता है। रिटायरमेंट के बाद pension की रकम का एक भाग एक मुश्त निकालने की भी छूट मिलती है।
वही बाकी राशि के लिए एन्युटी प्लान भी खरीद सकते हैं। एन्युटी एक प्रकार का इंश्योरेंस प्रोडक्ट है, इसमें एक साथ निवेश करना होता है। एनपीएस से मंथली, तिमाही, छमाही या सालाना विड्रॉ भी कर सकते हैं। रिटायर्ड कर्मचारियों की मौत या उसे यानी कि रेगुलर इनकम भी देती है सरकार। जो कर्मचारी रिटायर्ड उसका अचानक से कोई भी मृत्यु हो जाती है तो उसको नॉमिनी को उसका पैसा भी मिलता है। और यानी कि इसका आखिरी फैसला सरकार के द्वारा क्या होने वाला है, एनपीएस के बदलाव के लिए अभी इंतजार काफी आपको करना पड़ सकता है, यानी कि लंबा इंतजार लग सकता है। एनपीएस को और आकर्षक बनाने को लेकर सरकार जल्दबाजी में यह काम पहले यानी कि बहाली को लेकर या एनपीएस संशोधन को लेकर नहीं करेगी। इस तरह का यानी कि मीडिया रिपोर्ट के अनुसार दावा किया जा रहा है कि पेंशन सिस्टम की रिव्यू के लिए जो बनी कमेटी वो पूरी तरह से एनपीएस का यानी कि यानी कि छानबीन करेगी, यानी कि आपको बता दें कि पूरी तरह से इसका रिसर्च करने के बाद यानी कि क्या पेंशन धारकों की एनपीएस में बदलाव किया जाना चाहिए या फिर जो नेशनल पेंशन सिस्टम 2004 के बाद वो मिल रहा है वो पेंशन धारकों के लिए उनके लिए सही होने वाला है या फिर उनकी ओपीएस को उनकी मांगों के अनुरूप बहाल किया जाएगा। तो यानी कि सिस्टम है वो रिव्यू करने के बाद ही ये जारी करेगा कि आपकी ओपीएस या फिर एनपीएस में क्या बदलाव संशोधन होने चाहिए। तो आपको बता दें कि फिलहाल तो कोई भी सरकार ने ओपीएस या एनपीएस संशोधन को लेकर फिलहाल यानी कि कोई भी आंकड़े जारी नहीं किए हैं। अगर रिटायरमेंट बेसिक का पचास फीसदी तक पेंशन देने का सुझाव संभव माना जा रहा है कि इस तरह यानी कि आपको लगभग यानी कि सैलरी का या पेंशन के तौर पर आपको यानी कि ओपीएस के अंदर पचास फीसदी जैसा मिलता था, ऐसा भी कुछ आपको सरकार यानी कि पचास फीसदी का नया पेंशन जो लागू किया जाता है, अगर पेंशन में संशोधन होता है या फिर आपकी ओपीएस बहाल होती है तो फिर भी आपको यानी कि इस तरह की सुविधा देखने को मिल सकती है। अभी तक फिलहाल कोई भी सरकार ने इसे कंफर्म नहीं किया है। वाइबिलिटी गैप फंडिंग के द्वारा पेंशन की गारंटी तय है। एन्युटी में शॉर्टफॉल को केंद्र और राज्य सरकारें पूरा करेगी। महंगाई भत्ते को देखते हुए कॉस्ट ऑफ लिविंग एडजस्टमेंट होगा। न्यू पेंशन सिस्टम सरकार पर जरूरी बोझ न पड़े, इसका पूरा ध्यान रखेगी। और बहरहाल कमेटी अपनी रिपोर्ट कब सौंपेगी अभी तक तय नहीं हुआ है। ऐसा कहा जा रहा है कि एनपीएस में बदलाव के लिए सरकार सही मौके का इंतजार कर रही है, उसके बाद आपकी एनपीएस में संशोधन करेगी सरकार या फिर आपकी ओपीएस बहाल करेगी पेंशन की मांगों के अनुरूप। इसको लेकर कोई भी पहले कहना उचित नहीं होगा।